नमस्कार बच्चों, मैं अखिलेश प्रताप सिंह। आज मैं आप लोगों को उत्तर प्रदेश बोर्ड कक्षा आठ विषय विज्ञान में पाठ सात पढ़ाऊंगा। शुरू करते हैं पाठ सात, जिसका नाम है जंतुओं में जनन। इस पाठ में हमको क्या-क्या पढ़ना है वो सारी चीज़ें देख लेते हैं। पहले हमको पढ़ना है अलैंगिक जनन और लैंगिक जनन, फिर जननांग और निषेचन, फिर पढ़ना है भ्रूण, भ्रूण का परिवर्धन, और फिर ये जरायुक्त लिखा है, ये जरायुज है एवं अंडयुज। ठीक, तो इन सबको पूरे विस्तार में पढ़ना है, हम लोगों को जानना है ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, कैसे होती हैं। तो शुरू करते हैं पाठ को। देखिए, जनन या प्रजनन क्या होता है? प्रजनन सजीवों का मुख्य लक्षण है। मतलब जो सजीव प्राणी हैं वो क्या करते हैं? प्रजनन करते हैं। प्रजनन क्यों करते हैं? इसलिए करते हैं ताकि उनकी प्रजाति जो है वो निरंतर चलती रहे, ख़त्म ना हो जाए। जैसे पिछले कक्षाओं में आप पढ़ चुके होंगे कि हम हमने सुना है कि एक डायनासोर नाम के जानवर होते थे, एक प्रजाति थी जो अब विलुप्त हो चुकी है। तो वो क्या हुआ, वो किसी कारणवश विलुप्त हो गए, लेकिन वो प्रजाति ख़त्म हो गई। तो हमारी प्रजाति ख़त्म ना हो जाए या कोई भी जीव की प्रजाति ख़त्म ना हो जाए, इसलिए वो जीव क्या करते हैं, प्रजनन करते हैं। तो ये एक स्वाभाविक क्रिया है सजीवों की। ठीक, देखिए, यह एक स्वाभाविक क्रिया है या प्रक्रिया है। अपनी प्रजाति का अस्तित्व बनाए रखने के लिए प्रत्येक जीव अपने जैसे जीव की उत्पत्ति करता है। कोई पूछता है प्रजनन क्या है, तो क्या कहेंगे? कोई जीव जब अपने जैसे जीव की उत्पत्ति कर पाता है या करने में सक्षम होता है तो उसे हम प्रजनन कहते हैं। जीवों की इस क्रिया को जनन कहते हैं। ठीक, चलिए अब देखिए, जंतुओं में जनन की प्रमुख दो विधियां हैं। पहली विधि अलैंगिक जनन और दूसरी लैंगिक जनन। अब जो प्रजनन की क्रिया है उसको दो भागों में बांट दिया गया है। एक लैंगिक जनन, यानी जहाँ पे प्रजनन का कार्य लिंग के इस्तेमाल से होता है, लिंग के आधार पे होता है, और एक अलैंगिक जन, जनन जहाँ पे प्रजनन लिंग, जहाँ पे प्रजनन के लिए लिंग की आवश्यकता नहीं होती, वहाँ पे उन जीवों के पास लिंग नहीं होते, फिर भी वो प्रजनन कर लेते हैं। तो पहले हम पढ़ते हैं अलैंगिक जनन। देखिए, जंतुओं में बिना जनन अंग के प्रजनन की विधि को अलैंगिक जनन कहते हैं। यह कई प्रकार से होते हैं। अब यहाँ पे देखते हैं पहले, ये देखिए क्रियाकलाप दिया है, ये क्रियाकलाप दिया है जो हाइड्रा का पेड़ होता है, हाइड्रा का पौधा होता है, उसके ऊपर प्रयोग करके हम देख सकते हैं। कैसे, देखिए, हाइड्रा के अस्थायी स्लाइड को आवर्धक लेंस और सूक्ष्मदर्शी में अवलोकन कीजिए। तो जो हाइड्रा का पौधा होता है उसको हम उसकी स्लाइड बनाएंगे और उस स्लाइड का जो सूक्ष्मदर्शी होता है उसमें रख के अवलोकन करेंगे, यानी देखेंगे। दिखाई देने वाली संरचना का साफ चित्र बना। अब जो हमको सूक्ष्मदर्शी में दिखाई दे रहा है, ठीक, उसका हम चित्र बनाएंगे। तो ये क्रियाकलाप है, जब आपके पास सारे सामान होंगे तभी आप ये कर पाएंगे। तो कैसे कैसे, अगर मान लीजिए कभी आपके पास स्लाइड भी हो गई और सूक्ष्मदर्शी भी आपको मिल गया, तो आप कैसे करेंगे वो सारी चीज़ें हम इसमें जान लेते हैं और उससे क्या रिजल्ट आएगा वो भी हमको पता चल जाएगा यहाँ पे। चलिए आगे देखते हैं। देखिए, तो जब चित्र बनाए उसके बाद क्या शरीर में उभरी हुई संरचना दिखाई दे रही है, तो जब हम सूक्ष्मदर्शी से देखेंगे तभी वो चीज़ हमको दिखाई देगी, लेकिन यहाँ पे हमको पहले ही बताया जा रहा है, ठीक। चलिए अब यहाँ देखते हैं, परिपक्व यानी जो मैच्योर्ड एकदम वयस्क पौधा होता है जो हाइड्रा का, देखिए परिपक्व हाइड्रा के शरीर में एक या एक से अधिक उभार दिखाई देते हैं। यह मुकुल है, इसी को जो उभार होते हैं इसको क्या कहते हैं, मुकुल कहते हैं। ये देखिए ये उभार है ना, ये देखिए ये धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते और बड़ा हो जाता है। यह परिपक्व होकर जनक हाइड्रा से अलग हो जाता है। अब देखिए ये जो आखिरी वाला चित्र है, आखिरी में ये जो हाइड्रा है, मतलब ये जो भाग है, ये इससे अलग हो जाएगा और एक नया हाइड्रा का पौधा बन जाएगा। तो अलग अलग हो जाता है और नए हाइड्रा का रूप ले लेता है। इस प्रकार अपनी जात की निरंतरता बनाए रखने के लिए एक ही जनक द्वारा प्रजनन की क्रिया संपन्न होती है। इस क्रिया में किसी प्रजनन अंग की आवश्यकता नहीं पड़ती। अलैंगिक जनन की यह विधि मुकुलन कहलाती है। देखिए अब इसमें जो प्रजनन हुआ उसमें लिंग की आवश्यकता नहीं पड़ी, किसी प्रजनन, लिंग का मतलब किसी प्रजनन अंग की आवश्यकता नहीं पड़ी, ठीक। तो इसको हम क्या कहेंगे फिर, इसको हम कहेंगे अलैंगिक जनन। और अलैंगिक जनन की यह विधि क्या कहलाती है, इस विधि को हम कहते हैं मुकुलन, ठीक।
आगे देखते हैं अमीबा। अब अमीबा जो जीव है वो कैसे करता है प्रजनन, उसके बारे में देखते हैं। अमीबा कैसा जीव है? अमीबा एक कोशिकीय सूक्ष्म जीव है। ये आप पिछली कक्षाओं में पढ़ चुके हैं। अमीबा एक कोशिकीय सूक्ष्म जीव है। अमीबा एक कोश का एक कोशिकीय सूक्ष्म जंतु है। इसके कोशिका के मध्य केंद्र मध्य में केंद्रक होता है। केंद्रक परिपक्व होकर दो भागों में बंटने लगता है, जिससे प्रजनन की क्रिया प्रारंभ हो जाती है। अतः अंत में अमीबा का शरीर भी दो भागों में बट जाता है। प्रत्येक भाग में विभाजित केंद्र मौजूद रहते हैं। देखिए चित्र में देखते हैं, ज़्यादा समझ में आएगा। देखिए ये जो चित्र है ये एक अमीबा है, ठीक। अब इस अमीबा के बीच में ये जो है ये क्या है, इसका केंद्रक है। अब जब इसको प्रजनन करना होता है अमीबा को तो क्या करता है, ये केंद्रक जो है ये प्रजनन के लिए तैयार हो जाता है ये अमीबा, और फिर ये धीरे धीरे देखिए इस बिंदु से बटने की कोशिश करता है। इस चित्र में थोड़ा सा बटा, अब इसमें देखिए और बट गया, एक इधर आ गया और एक इधर आ गया। और बीच में देखिए एक केंद्रक यहाँ पे है और एक केंद्रक यहाँ पे है। तो जो यहाँ पे एक केंद्रक था वो बट के दो केंद्रक में बदल गया, और फिर उसके बाद एक अमीबा इधर आ गया, एक यहाँ आ गया। अब ये देखिए एक यहाँ पे आ गया, एक यहाँ पे आ गया, और इसमें जो केंद्रक था वो भी आ गया। यानी एक अमीबा पूर्णतया दो भागों में विभाजित हो गया। जो एक केंद्रक था अमीबा के अंदर वो भी पूर्णतया आधा आधा दो भागों में बट गया। तो इस तरह से अमीबा प्रजनन करता है। अब इसके बाद जो आखिरी में दो बचे हैं, जब वो वयस्क हो जाएंगे, मैच्योर हो जाएंगे, तो वो क्या करेंगे, वो फिर दो में विभाजित हो जाएंगे। तो ऐसे ऐसे ये अमीबा क्या करते हैं, प्रजनन करते हैं। देखिए इस प्रकार से एक ही जनक अमीबा दो संतति उत्पन्न करता है। तो एक अमीबा से दो उत्पन्न हो गए, यानी दो अमीबा बन गए। परिपक्व शरीर को दो भागों में बांटकर अमीबा अपना अस्तित्व खो देता है। अब देखिए ये जो अमीबा यहाँ पे एक ही शरीर था इसका, ये बट के यहाँ पे दो हो गया, तो जो ऊपर वाला शरीर था ये खो गया, इसका अंत हो गया और एक दो तरह के नए शरीर उत्पन्न हो गए अमीबा के लिए, ठीक।
तो इसीलिए कहा जा रहा है कि जो ये अमीबा है पहला वाला, ये अपना अस्तित्व खो चुका है क्योंकि ये दो भागों में बट गया है। प्रत्येक भाग विकसित होकर पुनः दो भागों में बट जाता है। अब ये जो अमीबा आखिरी में है, ये देखिए, ये जो दोनों बने हैं, बाद में क्या होगा, धीरे धीरे फिर ये भी आपस में दो भाग में ऐसे बट जाएंगे, अलग अलग हो जाएगा, आधा आधा, ठीक। तो ऐसे ये अमीबा बढ़ते रहेंगे और प्रजनन करते रहेंगे। इस प्रकार के अलैंगिक प्रजनन को जिसमें कोई एक जीव विभाजित होकर दो संतति उत्पन्न करता है, उसको क्या कहते हैं, द्विखंडन कहते हैं। ठीक, ये क्या कहलाता है, द्विखंडन कहलाता है। यानी अब अमीबा भी क्या हो गया, अमीबा भी जो प्रजनन करता है वो अलैंगिक प्रजनन में आता है, यानी अमीबा में अलैंगिक प्रजनन होता है। अमीबा के अतिरिक्त कुछ जीव जैसे मलेरिया परजीवी, मलेरिया के जो परजीवी हैं या मलेरिया रोग फैलाने वाले जो परजीवी हैं जिनको प्लाज्मोडियम कहते हैं, आदि में जनन बहुविभाजन के द्वारा होता है। अब देखिए इसमें आप लोग ये देख रहे हैं चित्र में, ये देखिए कि बीच में, यहाँ बीच में ये छोटे-छोटे कई सारे भाग हैं केंद्रक के साथ, ठीक। तो यहाँ अमीबा में तो एक केंद्रक दो ही भागों में बटा है, लेकिन यहाँ पे जो है बहुत सारे भागों में बट गया है। यानी क्या हुआ, प्लाज्मोडियम जो प्रजनन करता है, जनन करता है, वो बहुविभाजन विधि पे करता है। तो इसको क्या कहते हैं, बहुविभाजन कहते हैं। प्लाज्मोडियम बहुविभाजन विधि द्वारा प्रजनन करता है। अब आते हैं हम लैंगिक जनन पे। अलैंगिक जनन देख लिए, हाइड्रा में देख लिए हम, अमीबा में देख लिए और प्लाज्मोडियम में भी देख लिए कैसे होता है। अब लैंगिक जनन, जनन पे आते हैं। लैंगिक जनन के लिए नर तथा मादा जननांगों का होना अनिवार्य है। यानी लैंगिक जनन के लिए मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, जिनको हम रिप्रोडक्टिव सिस्टम मतलब जननांग, ये दोनों जब होंगे तभी प्रजनन का कार्य हो पाएगा, वरना नहीं हो पाएगा। सामान्यतः जो प्राकृतिक तरीका है उस तौर से। अधिकांश जंतु जैसे मछली, मेढक, गाय, बकरी, मनुष्य आदि में नर एवं मादा जनना जनन अंग अलग अलग पाए जाते हैं। जैसे गाय बैल हो जाते हैं, ठीक, पुरुष महिला हो जाते हैं, ठीक। तो ऐसे ऐसे क्या हुआ, पुरुष जननांग अलग हो जाते हैं, महिला के जननांग अलग हो जाते हैं।
ऐसे जंतुओं को एकलिंगी जंतु कहते हैं। दूसरी ओर कुछ जंतु जैसे केचुआ, जोंक आदि में नर एवं मादा जननांग एक ही जंतु में पाए जाते हैं। ऐसे जंतुओं को द्विलिंगी जंतु कहते हैं। अब जैसे केचुआ हो गया, जोंक हो गया, इसमें क्या होता है, इसमें नर मादा अलग अलग नहीं होते, इसमें नर और मादा के गुण एक ही में पाए जाते हैं, इसीलिए इनको द्विलिंगी जंतु कहा जाता है। कोई पूछता है केचुआ किस प्रकार का जंतु है, तो हम क्या कहेंगे, द्विलिंगी जंतु है, ठीक। और मनुष्य, मानव पूछा जाए मानव कैसा है, तो वो एक लिंगी जंतु है। मानव हो गया, गाय, भेड़, बकरी, ये सब क्या है, एक लिंगी जंतु है। नर जननांग में नर युग्मक तथा मादा जननांग में मादा युग्मक बनते हैं। निषेचन क्रिया के फलस्वरूप नर एवं मादा युग्मक संलयन करके युग्मनज का निर्माण करते हैं। यही युग्मनज वृद्धि एवं विकास करके नए जीव का निर्माण करते हैं। तो जब मादा और पुरुष के जो युग्मक होते हैं वो आपस में जब मिलते हैं तो ही नया जीव उत्पन्न होता है। एक साधारण सी सिंपल सी बात है, जब मादा पुरुष के युग्मक आपस में मेल करते हैं तभी नया जीव उत्पन्न होता है। जीव मतलब कह सकते हैं कि जो बच्चा पैदा होता है वो एक जीव ही होता है ना, तो तभी बच्चा पैदा होता है। देखिए अब यहाँ बताया जा रहा है मानव के जननांग एवं निषेचन। मानव में मानव के जो जननांग होते हैं या लिंग होता है उसके बारे में और निषेचन क्या होता है उसके बारे में यहाँ जानेंगे हम। देखिए चित्र में, चलिए पहले डिटेल पढ़ते हैं उसके बाद चित्र पे आएंगे। देखिए पुरुषों में उदर के नीचे अंडा के आकार का एक जोड़ा वृषण होता है। ये जो वृषण है ये क्या होता है, इस चीज़ को वृषण कहते हैं, इन दोनों को, ठीक। इसी को हम टेस्टिस बोलते हैं, जो हम पिछली कक्षाओं में पढ़ चुके हैं। जो हार्मोन्स होते हैं उसमें से एक हार्मोन्स ये टेस्टिस जो होते हैं, वृषण होते हैं जो, ये कंट्रोल करते हैं। उस हार्मोन को कहते हैं टेस्टोस्टेरोन। टेस्टोस्टेरोन की मात्रा जो होती है, जो स्तर होता है, उसको कंट्रोल करने का काम ये वृषण करते हैं, जो टेस्टिस होती है। टेस्टिस को ही वृषण कहते हैं, वृषण कहते हैं, ठीक।
जो नर युग्मक अर्थात शुक्राणु उत्पन्न करते हैं। जो शुक्राणु या स्पर्म जो उत्पन्न होते हैं वो इन्हीं वृषण के द्वारा होता है नरों में। इससे जुड़ी हुई एक जोड़ी शुक्र शुक्र नलिका होती है। अब देखिए, एक जोड़ी अगर वृषण है तो यहाँ पे दो नलिका भी है, एक नलिका ये गई है और एक यहाँ से गई है, ठीक। ये दोनों आपस में आके फिर यहीं मिलती हैं घूम के, ठीक, होती हैं, जिससे शुक्राणु शुक्राणु गति करता हुआ शिसन के माध्यम से बाहर निकलता है। शिसन मतलब यहाँ से, ठीक। शुक्राणु लाखों की संख्या में एक साथ निकलते हैं। ये सूक्ष्म तथा एक कोशिकीय संरचना होती है। आप जान लीजिए, जो शुक्राणु होते हैं वो एक शुक्राणु एक कोशिका को दर्शाता है, एक शुक्राणु एक कोशिका को दर्शाता है। ऐसे ही इसमें बहुत सारे या लाखों शुक्राणु, करोड़ों शुक्राणु बनते रहते हैं और निकलते भी रहते हैं। स्त्रियों में, ये तो पुरुष का था, अब स्त्रियों में देखते हैं। स्त्रियों में नाभि के नीचे शरीर के अंदर मादा जननांग स्थित होते हैं। इन अंगों में एक जोड़ा अंडाशय, एक जोड़ी अंडवाहिनी तथा एक गर्भाशय होता है। अंडाशय में अंडाणुओं का निर्माण होता है। अंडाणु भी एक कोशिका संरचना होती है। महिलाओं में अंडा पाया जाता है और पुरुषों में शुक्राणु पाए जाते हैं। जब अंडा और शुक्राणु मिलते हैं तभी निषेचन होता है। तो निषेचन कब होता है? जब अंडा और शुक्राणु मिलते हैं तभी निषेचन होता है। देखिए, पुरुषों में जो लिंग होता है, लिंग के नीचे एक जोड़ी वृषण होते हैं। अब वो वृषण जिस थैली में होते हैं, थोड़ी सी चीज़ें भी जान लीजिए, जो जिस थैली में होते हैं उस थैली का तापमान हमारे सामा शरीर के सामान्य तापमान से एक से दो डिग्री कम होता है हमेशा। से अधिक तापमान होने पे जो वृषण होते हैं, जो टेस्टिस होती है, वो शुक्राणुओं का या शुक्राणुओं को उत्पन्न नहीं कर पाता, इसीलिए उसका तापमान हमेशा शरीर के तापमान से कम होता है। अब आते हैं यहाँ पे, ये देखिए मादा जननांग दिया है। देखिए, एक जोड़ी अंडाशय होता है, और ये वाहिनियाँ होती हैं जहाँ पे, जहाँ से अंडाशय बाहर आता है। जब शुक्राणु इस रास्ते से जाता है, अब देखिए यहाँ राइट लेफ्ट दो तरफ है। अब ये समय के, उस समय के आधार पर निर्धारित किया जाता है, जिस तरफ अंडा बाहर आता है उसी तरफ शुक्राणु अपना रास्ता बना लेते हैं। अगर बाएं तरफ से आ रहा है तो बाएं तरफ जाएंगे, अगर दाएं तरफ से आ रहा है तो दाएं तरफ जाएंगे। अंडा यहाँ कहीं होता है, यहाँ कहीं होगा, जब शुक्राणु आएगा तो यहाँ से एक शुक्राणु यहाँ पहुँच के इस अंडे को निषेचित करेगा और निषेचित करने के बाद जब यहाँ निषेचित हो जाएगा उसके बाद ये अंडा जो है धीरे धीरे यहाँ पे आके यहाँ कहीं चिपक जाएगा और यहीं पे रुक जाएगा। ये हो गया गर्भ। यहाँ इस, इस जगह को गर्भाशय हम कह देते हैं। ठीक, अब आगे और देखते हैं। हाँ, और जो अंडा होता है, महिलाओं के अंदर जो अंडा होता है वो भी एक कोशिकीय ही होता है और पुरुषों के अंदर जो शुक्राणु होता है वो भी एक कोशिकीय ही होता है। अंडवाहिनी में शुक्राणु आकर अंडाणु से संलयित होते हैं, यानी अंडवाहिनियाँ जो होती हैं, देखिए ये, ये जो नलिका बनी है यहाँ से यहाँ तक, इस क्षेत्र को कहते हैं, इस चीज़ को कहते हैं अंडवाहिनी। क्या होता है, शुक्राणु यहाँ से आते हैं, इस वाहिनी में घुसते हैं और जहाँ पे अंडा होता है वहाँ पहुँच के उसको निषेचित करते हैं, यानी उससे मिलाप करते हैं। और जब मिलाप होगा तभी नया जीव उत्पन्न होने की प्रक्रिया शुरू होगी। संलयित होता है, संलयन की क्रिया निषेचन कहलाता है। यानी जब पुरुष का शुक्राणु और महिला का जो अंडा है या अंडाणु है वो जब आपस में मेल करते हैं तो उसे निषेचन कहते हैं। निषेचन के बाद यह गति करते हुए गर्भाशय में आकर रोपित हो जाता है। गर्भाशय मतलब, अब देखिए यहाँ पे निषेचन हुआ, इस जगह पे कहीं निषेचन होता है। निषेचन के बाद जैसे ही निषेचन होगा उसके बाद ये अंडा यहाँ पे लुढ़कते हुए यहाँ कहीं आएगा और यहाँ पे आके चिपक जाएगा और इसी जगह को, इस, इस पूरे जगह को कहते हैं क्या, गर्भाशय। देखिए निषेचन अंडाणु को क्या कहते हैं, युग्मनज कहते हैं। अब जो निषेचित अंडाणु है, अंडा है, उसी को हम कहते हैं युग्मनज। ठीक, मनुष्य एवं अन्य जंतु जैसे गाय, भैंस, बकरी, बिल्ली, कुत्ता आदि में निषेचन क्रिया मादा के शरीर के अंदर होती है। ऐसे निषेचन को आंतरिक निषेचन कहते हैं। अब देखिए निषेचन भी हमारा दो भागों में बट गया, पहला आंतरिक निषेचन और दूसरा अब आएगा बाह्य निषेचन। तो आंतरिक निषेचन किस में होता है?
जब कोई जीव बच्चे को अपने गर्भ के अंदर पालता है और उसके, उसका समय जब निर्धारित होता है उस समय पे उसको जन्म देता है तो उसे आंतरिक निषेचन कहते हैं, जैसे गाय, भैंस, बकरी या मनुष्य। ये सब क्या करते हैं, इनका एक समय होता है, उस समय तक ये गर्भ में बच्चे को पोषित करते हैं, पालते हैं, उसका विकास करते हैं और उसके जब समय निर्धारित पूर्ण निर्धारित समय पूर्ण हो जाता है तो उसके बाद बच्चे को जन्म देते हैं। तो इस प्रक्रिया में को हम क्या कहते हैं, इस तरह की निषेचन को हम क्या कहते हैं, आंतरिक निषेचन। अब आगे देखते हैं, इसके अतिरिक्त अधिकतर अकशेरुकी जंतु, अकशेरुकी मतलब जिन जंतुओं की रीढ़ की हड्डी नहीं होती या जिनमें रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती, तथा मछली, अकशेरुकी जंतु और मछली, मेढक आदि में शुक्राणुओं तथा अंडाणुओं को जल में विसर्जित किया जाता है और जल में शुक्राणु अंडुओं अंडाणुओं से मिलते हैं। इस प्रकार के निषेचन जो जंतु के शरीर के बाहर होता है उसे बाह्य निषेचन कहते हैं। अब बाह्य निषेचन क्या हुआ, देखिए, जब मादा का अंडा और पुरुष का शुक्राणु या मादा का अंडा और नर का शुक्राणु कहीं बाहर, शरीर के बाहर मिलाप करते हैं तो वहाँ से जो जीव उत्पन्न होते हैं या बच्चे उत्पन्न होते हैं, इस तरह के निषेचन को बाह्य निषेचन कहते हैं। यानी ये शरीर के अंदर निषेचन नहीं होता, ये शरीर के बाहर होता है। जिस प्रकार बकरी में, गाय में, महिला में निषेचन कहाँ होता है, शरीर के अंदर होता है और कुछ समय तक के लिए जो बच्चा है उसमें वृद्धि करता है, विकास करता है, पूर्ण विकास होने के बाद तब वो दुनिया में आता है या पैदा होता है। लेकिन यहाँ पे जैसे मछली हो गई तो मछली में क्या होता है, ये मछली जो मादा मछली है वो अपने अंडे को होती पानी में छोड़ देती है और फिर वहाँ पे जो नर मछली होगा वो वहाँ पे आके अपने शुक्राणुओं को उसी जगह पे छोड़ देगा। फिर आपस में वो अंडे और शुक्राणु आपस में मिलके नए बच्चों को जन्म देते हैं। तो इस तरह के निषेचन को हम बाह्य निषेचन कहते हैं। अब देखिए, भ्रूण का परिवर्धन। अब भ्रूण कब होता है, किस समय को हम भ्रूण कहते हैं। निषेचन के परिणाम स्वरूप युग्मनज बनता है। निषेचन मतलब जब अंडा और पुरुष का, मादा का अंडा और पुरुष का शुक्राणु आपस में मिलते हैं तो उस क्रिया को निषेचन कहते हैं। तो उन निषेचन के बाद जब निषेचन की क्रिया होती है तो क्या बनता है, युग्मनज बनता है। उसके बाद युग्मनज की कोशिकाएं विभाजित होने लगती हैं जो परिवर्धित होकर भ्रूण में बदल जाता है। अब देखिए, पिछली कक्षाओं में आप पढ़ चुके होंगे कि जो मानव या किसी जीव के विकास की जो इकाई है वो एक कोशिका है। एक ही कोशिका से किसी जीव की उत्पत्ति होती है। तो मनुष्य की भी उत्पत्ति एक एक कोशिका से होती है। मनुष्य का शुक्राणु या नर का शुक्राणु और मादा का अंडा, ये क्या है? एक एक कोशिका है। जब ये दोनों कोशिका आपस में मिलते हैं तो मिलकर ये दो कोशिका बनाते हैं। दो कोशिका से फिर चार, छः ऐसे ये बढ़ते रहते हैं और बढ़ते बढ़ते फिर एक शरीर का आकार ले लेते हैं। मानव का विकास सिर से पैर की तरफ होता है, यानी जो मानव है जब गर्भ में इसका विकास शुरू होता है तो सबसे पहले इसके सिर का निर्माण होता है। <clears throat> सिर के निर्माण होने के बाद धीरे धीरे सिर से नीचे आता है गर्दन, हृदय, धड़ बनता है, धड़ के बाद फिर आखिरी में हमारा जो पैर होता है उसका निर्माण होता है। इसीलिए कहते हैं कि जो मानव के निर्माण होता है, मानव का निर्माण या विकास, जो मानव का विकास है वो सिर से पैर की तरफ चलता है। आगे देखते हैं, इस अवस्था में शिशु का सिर, पैर, नाक, आंख आदि कुछ अंग विकसित हो जाते हैं। जब भ्रूण विकसित होते हुए शरीर के सभी अंगों का निर्माण कर लेती है तब यह अवस्था गर्भ कहलाता है। गर्भ कब कहा जाता है? जब लगभग उसके शरीर के सारे अंग विकसित हो जाते हैं तो उस अवस्था को क्या कहते हैं? गर्भ कहा जाता है। गर्भ का विकास पूर्ण गर्भ का विकास पूरा हो जाने पर माँ शिशु को जन्म देती है। ठीक, जब गर्भ का विकास पूरा हो जाता है, यानी गर्भ का मतलब जो बच्चे का विकास है वो उसके शरीर का हर हर एक चीज़ अच्छे से विकसित हो जाती है, तो क्या होता है फिर जो माँ होती है उस बच्चे को जन्म देती है। जैसे गाय के बच्चे होते हैं या मनुष्य के बच्चे होते हैं, तो ऐसे ही होता है। मनुष्य में क्या है, जो निर्धारित समय है लगभग सामान्यतः माना जाता है कि मनुष्यों में जो बच्चा पैदा होता है वो लगभग नौ महीने के गर्भ के बाद ही पैदा होता है। तो ऐसे ही गाय का भी होता है, बकरी का भी होता है, सबका एक निर्धारित समय सामान्यतः होता है। एक्सेप्शन केस अलग चीज़ है कि कभी किसी का कम समय में हो गया, कभी किसी का ज़्यादा समय में हो गया, तो वो अलग चीज़ है।
अब यहाँ देखिए, नवजात शिशु का जन्म नर एवं मादा युग्मकों के संलयन के फलस्वरूप होता है। अभी ऊपर आपने देखा कि जो शिशु का जन्म है या नवजात शिशु का जन्म है तो वो नवजात शिशु जो शिशु है वो उत्पन्न कैसे हुआ? तो उत्पन्न कैसे होता है? मादा के मादा के अंदर जो अंडा होता है वो और पुरुष या नर के अंदर जो शुक्राणु हैं वो दोनों जब अंडा और शुक्राणु आपस में मेल करते हैं, यानी अंडा युग्मक और शुक्राणु युग्मक जब आपस में मेल करते हैं तभी नया जीव विक, अपना विकास शुरू करता है, जिसके कारण शिशुओं में माता एवं पिता दोनों के लक्षण पाए जाते हैं। अब आपने सुना होगा, अक्सर सुना होगा, लोग कहते हैं कि इसके अंदर अपने पिता का गुण है, इसके अंदर अपनी माता का गुण है। क्यों कहते हैं? यही कारण है, क्योंकि माता का अंडा या अंडाणु और पिता का शुक्राणु, इन दोनों कोशिका में ये एक एक कोशिका होती हैं और हर एक कोशिका में पिता के शुक्राणु में पिता का डीएनए होता है, यानी पिता के जो गुण होते हैं उसके कुछ अंश होंगे, और माता का जो अंडाणु है उसमें माता के कुछ जो या उनके जो गुण होंगे उनके कुछ अंश होंगे। तो जब ये आपस में मिलते हैं तो इस तरह से माता और पिता दोनों के गुण आपस में मिल जाते हैं और वही गुण बच्चा अपने अंदर लेके पैदा होता है। इसीलिए कहते हैं माता और पिता के जो का जो डीएनए होता है वो बच्चे के अंदर पाया जाता है। यहाँ देखिए, ये रहा मेल का शुक्राणु यानी पुरुष का शुक्राणु, ये स्त्री का अंडाणु, ठीक। ये एक नर युग्मक हो गया और ये मादा युग्मक हो गया, ठीक। शुक्राणु को ही स्पर्म कहते हैं और अंडाणु को ओवम कहते हैं। फिर क्या होता है, ये दोनों आपस में मिलके युग्मनज करते हैं या निषेचन जब होता है, ठीक। उसके बाद फिर भ्रूण बनता है, भ्रूण के बाद गर्भाशय हो, गर्भधारण होता है और गर्भधारण के बाद नवजात शिशु आता है। तो ये प्रक्रिया होती है, ये प्रक्रिया समझ गए होंगे आप लोग। अब आते हैं जरायुज एवं अंडयुज किसे कहते हैं, ये क्या होते हैं। अब तक जाना कि कुछ जंतु शिशु को जन्म देते हैं और कुछ अंडे देते हैं।
जो बाद में शिशु के रूप में विकसित होते हैं। जैसे अब जब अंडा कोई देता है, जैसे मुर्गी का अंडा हुआ, तो अंडा सेने के बाद उसमें से चूजे निकलते हैं, यानी मुर्गी जैसा ही जो बड़ा होके मुर्गी बनेगा या मुर्गा बनेगा, तो अंडे से भी बच्चे ही निकलते हैं। लेकिन होता क्या है कि कुछ जंतु सीधे बच्चे को जन्म देते हैं और वहीं कुछ जंतु पहले अंडा अंडा पैदा करते हैं, उसके बाद उससे बच्चे निकलते हैं। तो बच्चे देने वाले जंतुओं को जरायुज कहते हैं, जैसे मनुष्य, गाय, बकरी, कुत्ता, चमगादड़, व्हेल। व्हेल मछली जो होती है वो भी बच्चे देती है, ये आप लोग जान लीजिए। इसीलिए व्हेल को स्तनधारी कहते हैं, क्योंकि वो बच्चे को जन्म देती है, अंडा नहीं देती। आदि तथा अंडे देने वाले जंतुओं को अंडयुज कहते हैं, जैसे मुर्गी, कबूतर, सर्प, मछली, मेढक आदि। अब मछली में व्हेल मछली को छोड़ के बाकी क्या अंडे देती हैं, व्हेल मछली जो है वो बच्चे देती है, इसीलिए व्हेल मछली को जरायुज कहते हैं, वहीं बाकी मछलियों को अंडयुज कहते हैं। अब यहाँ पे एक तालिका दी है, इस तालिका में आप लोग भरेंगे अंडयुज जो जंतु हैं कौन कौन से हैं उनके नाम लिख देंगे, या जो अंडा देने वाले जंतु हैं उनके नाम लिखेंगे, और जरायुज में जो बच्चे पैदा करते हैं उनके नाम लिखेंगे। अब देखिए इस पाठ में हमने क्या-क्या सीखा वो देख लेते हैं। जंतुओं में निरंतरता बनाए रखने के लिए प्रजनन आवश्यक है। जंतुओं में प्रजनन की दो विधियां हैं, एक लैंगिक, दूसरा अलैंगिक प्रजनन। वृषण, शुक्रवाहिका तथा शिश्न नर जननांग हैं। अंडाशय द्वारा उत्पन्न युग्मक अंडाणु तथा वृषण द्वारा उत्पन्न युग्मक शुक्राणु कहलाता है। शुक्राणु तथा अंडाणु का संलयन निषेचन कहलाता है तथा निषेचित अंडाणु युग्मनज कहलाता है। मादा के शरीर के अंदर होने वाला निषेचन आंतरिक निषेचन तथा शरीर के बाहर होने वाला निषेचन बाह्य निषेचन कहलाता है। निषेचित अंडाणु गर्भाशय में रोपित हो जाता है और यहीं इसका विकास होता है, जिसके फलस्वरूप नवजात शिशु जन्म लेता है। तो ये सारे मुख्य मुख्य बिंदु थे जो हमने अभी ऊपर पाठ में देखा और पढ़ा। अब इसके अभ्यास प्रश्न आ गए हैं। पाठ बहुत अच्छे से समझाया मैंने, आप अभ्यास प्रश्न देखेंगे, आसानी से हल हो जाएगा। एक बार कोशिश ज़रूर करिएगा इस पाठ को हल करने का। बहुत ज़्यादा प्रश्न भी नहीं है इस पाठ में, बस दस ही प्रश्न हैं, आसानी से हल कर लेंगे आप लोग। अगर हल नहीं होता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, अगली वीडियो में इसका हल दे दिया जाएगा। तो अब अगला पाठ अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।